स्टूडेंट्स गुड मॉर्निंग मैं आपके साइंस टीचर श्वेता मैम। बच्चों वीडियो क्लास में आज हम स्टडी करने जा रहे हैं, आई हमारा चल रहा है ह्यूमन आई, जिसमें आज हम स्टडी करने जा रहे हैं पार्ट फाइव, ठीक है। और इसमें मैंने आपको चार वीडियो मैंने आपको बता दिए हैं ह्यूमन आई के। मैंने आपको बताया था कि ह्यूमन आई टॉपिक जो है ये लंबा चलेगा, धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप हम एक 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 क्वेश्चंस के आंसर इसमें देखते चलेंगे। अभी देखिए इसमें जैसे स्ट्रक्चर ऑफ आई हमने पढ़ लिया है, ठीक है। स्ट्रक्चर ऑफ आई में हमने दोनों ही पढ़ा है, है ना, एक्सटर्नल स्ट्रक्चर और इंटरनल स्ट्रक्चर, ये दोनों हो गया। ओके, डार्क में जाते हैं तो उजाले से अंधेरे में आते हैं तो हमको अंधेरा अंधेरा सा क्यों दिखता है, ठीक है। ये सारी चीज़ें भी हमने स्टडी कर लिया है। अभी हमारा फोर पॉइंट बाकी है। टीयर सेकेंड पॉइंट आज हम पढ़ने जा रहे हैं। दो ही आंखें क्यों है और आंखें यही क्यों है, ये हम पढ़ चुके हैं, ठीक है। येलो स्पॉट पर क्लियर इमेज क्यों बनता है, ये हम स्टडी कर चुके हैं। सपना, ठीक है, ड्रीम यानी कि सपना, ठीक है, हमें सपने क्यों आते हैं इसके बारे में भी स्टडी करेंगे इसमें ही, ठीक है। तो ड्रीम के बारे में, ओके, ड्रीम के बारे में हम स्टडी करेंगे। और आज हम पढ़ने जा रहे हैं बच्चों, देखो ये टीयर, ठीक है, टीयर के बारे में स्टडी करने जा रहे हैं। देखिए तो सबसे पहले कि टीयर जो होता है, टीयर मीन्स क्या होता है बच्चों, टीयर को हिंदी में हम बोलते हैं आंसू, ठीक है। तो आज का हमारा जो टॉपिक है, टॉपिक भी लिख देती हूँ मैं कहीं, तो एक मिनट, मेरा रेड मार्कर। तो बच्चों आज का जो हमारा टॉपिक है ना टीयर, उसमें देखिए इसमें मैं टॉपिक लिख देती हूँ, ये क्या है, टीयर। टीयर मीन्स आंसू, ठीक है, टीयर मीन्स आंसू। ये जो आंसू होते हैं टीयर, ये कैसे सीक्रेट होते हैं, तो देखिए हमारी ये आंख है, ओके, हमारी जो आईज होती है इसके यहाँ पर, यहाँ पाया जाता है lacrimal gland. Okay, lacrimal gland का मतलब क्या होता है, ग्लैंड, ग्लैंड मतलब ऐसी चीज़ जो कुछ बनाती हो अपने अंदर, ठीक है, और बना करके सिक्रेट करती हो, उसको हम कहते हैं ग्लैंड। अब अगर मैं बात करूं तो आपने कुकर में दाल बनाया है, ठीक है, तो कुकर में दाल बनाया और दाल को फिर हम सर्व करेंगे, है ना। तो दाल बनी कहाँ है, बनाया तो वैसे प्लांट ने दाल को, लेकिन दाल पकी कहाँ है, तो वो कुकर में पकी है। ओके, तो कुकर में दाल को पकाया गया और वहाँ से फिर उसको जो है आ, उसको सर्व किया गया, ठीक है। तो जहाँ जहाँ पर कोई चीज़ बनती है, ये बनाएंगे भी, है ना, पकाएंगे नहीं, पका पकाया बनाएंगे, ठीक है। तो बनाने का काम कौन करेगा, एक ग्लैंड करेगा। जो भी ग्लैंड होते हैं वो कुछ बनाते हैं, ठीक है, और वो पका पकाया ही बनाते हैं, बनाते हैं वो ऑलरेडी पका हुआ होता है। तो यहाँ पर भी हमारी आंखों के यहाँ पर भी ऊपर ऊपर ग्लैंड पाया जाता है, इस ग्लैंड का नाम भी होता है, है ना। आप इसको अगर lacrimal gland, नाम तो इसका है lacrimal gland, या फिर अगर आपको lacrimal gland नाम याद नहीं होता है तो आप इसको टीयर ग्लैंड भी कह सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया टीयर ग्लैंड।
ग्लैंड का मतलब होता है कि जो कुछ बनाता हो अपने अंदर, पका पकाया कुछ बनाता हो, ठीक है, उसको हम कहते हैं ग्लैंड। ग्लैंड समझ गए? ग्लैंड को हिंदी में बोला जाता है ग्रंथि। तो ये एक ग्लैंड है, ग्रंथि है, ओके। और ये अपने अंदर क्या बना रहा है? तो ये पका पकाया बना रहा है अपने अंदर टीयर, ठीक है। टीयर मतलब क्या? आंसू, है ना। तो इसी ग्लैंड में आंसू बनेंगे और ये ग्लैंड यहीं पर प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो ये आंसू जो बने हैं टीयर, क्या ये केवल रोने पर ही दिखाई देगा? हम अगर रो रहे हैं, है ना, किसी प्रकार का दुख हो, रो रहे हैं तब आंसू निकलेगा, या फिर हम बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं तब ये आंसू निकलेगा। क्या ये केवल उसी समय निकलेगा? नहीं, ऐसा नहीं है। ये टीयर जो है ये सिक्रेट होते ही रहते हैं, बल्कि आप नहीं भी अगर रो रहे हैं ना तो भी, या नहीं भी अगर हंसते हंसते भी आंखों में आंसू आ जाते हैं, तो अगर आपको दूसरे को दिखाई नहीं दे रहा है कि आपके आंसू निकल रहा है, फिर भी टीयर, ये ग्लैंड टीयर बनाएगा, और बनाएगा ही नहीं बल्कि इसको सर्व भी करेगा, ठीक है। तो ये जो ग्लैंड है ये बना रहा है, lacrimal gland टीयर बनाता है और बना करके देखो यहाँ से इसको सिक्रेट करता है ना, इस पाइप से सिक्रेट कर देता है कहाँ? हमारी आंखों में, ओके। आप कहेंगे कि आंखों में टीयर सिक्रेट होता है तो फिर दिखाई क्यों नहीं देता है? तो बेटा अमाउंट की बात है, बात है यहाँ पर अमाउंट, है ना, कितना सिक्रेट कर रहा है ये ग्लैंड। इस ग्लैंड को जब मैसेज जाता है कि भाई तुमको ज़्यादा सिक्रेट करना है, है ना, आज दाल ज़्यादा बनानी है, ज़्यादा सर्व करना है, तो दाल जब ज़्यादा बनेगा, ज़्यादा सर्व होगा तो ओवरलोडेड हो जाएगा। फिर मतलब यहाँ से यहाँ तक में ज़्यादा हो गया तो वो यहाँ से फिर हमारी यहाँ से निकलने लगता है, ठीक है। तो जब निकलता है तो दिखाई देता है, जब निकल नहीं रहा है, इसके अंदर ही है तो दिखाई नहीं दे रहा है, ठीक है। तो ये टीयर देखो यहाँ से आता है और आकर के आंखों में यहाँ पर आ गया, ग्लैंड को सिक्रेट हो गया और आंखों में यहाँ पर टीयर आ चुका है। अब हमारे दो पलकें देखो दी गई है ना, ऊपर और नीचे, है ना। ये पलकें क्या करती हैं कि देखो हम ब्लिंक करते हैं ना, मतलब पलक झपकाते हैं, ब्लिंक कर रहे हैं। उससे क्या होता है कि जो भी टीयर यहाँ से सिक्रीट हो रहा है उस उसको अच्छी तरीके से आंखों पर फैला दिया जाता है। फैलाने का काम कौन कर रहा है? ये हमारी पलकें। हम बार बार पलक झपकते हैं ना, है ना, एक बार में आप देखो एक मिनट में कभी कभी आप काउंट करो, हालांकि हम ब्लिंक पर भी आएंगे, बहुत ही अद्भुत बात है इसमें भी, तो ब्लिंक पर भी आने वाले हैं कि पलक झपकना क्यों होता है, क्यों जरूरी होता है, और हम एक मिनट में कितनी बार पलक झपकते हैं, और अगर हम अपनी लाइफ की बात करें, एक दिन की बात करें, तो कितना टाइम हम अंधेरे में निकाल देते हैं। यानी पलक झपकते हैं तो उतने टाइम पर तो अंधेरा ही रहता है ना, लेकिन आपको पता नहीं पड़ता क्योंकि वो बहुत ही छोटा टाइम होता है, ओके। तो देखिए जब हम पलक को झपकते हैं ऐसे, तो ये क्या करते हैं, हमने मैंने बंद किया, आंखों को बंद किया, ठीक है, खोला, बंद किया, खोला, उससे क्या होता है कि जो टीयर निकल रहा है वो आंखों पर फैला दिया जाता है, ठीक है। आंखों पर फैलाने से क्या होगा, चारों तरफ ये टीयर फैल चुका है, उससे आपकी आंखें अंदर से मॉइस्ट रहेंगी, ठीक है। मॉइस्ट रहती हैं मतलब आराम से फिसलती रहती हैं। अगर ऐसा नहीं होता, अगर ये tear gland, lacrimal gland tear अगर सिक्रीट नहीं करेगा तो क्या होगा, क्या ये अंदर आंखें अंदर गीली गीली सी रहेंगी, क्या मॉइस्ट बनी रहेंगी, क्या नहीं बनेंगी? और जब नहीं बनेंगी तो आप रात को आप सोओगे ना तो आपको अपनी पलकें ऐसे उठा करके ऐसे बंद करना पड़ेगा, ठीक है, बंद करके आप सोए, ओके। और जब सुबह उठे तो ये चिकना तो है नहीं, है ना, ये तो चिकना रहता है जब तो आराम से स्मूथ है, लेकिन अब सुबह हो गया, चिकना तो है नहीं, तो आप क्या करोगे कि इसको पलकों को ऐसे पकड़ के आपको उठाना पड़ेगा, है ना, क्योंकि वो क्या हो जाएंगी, चिपक जाएंगी, आंखों के ऊपर चिपक जाएंगी। लेकिन आप देखते हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं होता है, आराम से ये स्लिप करती रहती हैं। अगर हमारी आंखों पर मान लो कि यहाँ पर एक फतिंगा है उड़ते हुए, एक इंसेक्ट्स है उड़ते हुए, अगर मेरी आंखों के पास ऐसे आता है तो तुरंत मेरी आंखें अपने आप बंद हो जाती हैं। कौन बंद करता है? ये पलकें, है ना। पलकें जो है ना, ये सबसे ऊपर का दरवाजा है जो कि आंखों को प्रोटेक्शन देने का काम करता है कि सबसे पहले अगर कुछ भी आंखों की तरफ आ रहा है तो फटाक से तुमको इसको बंद कर लेना है, ठीक है। और अगर छींक भी आ रही है ना तो तुमको फटाक से इसको बंद कर लेना है, ठीक है, ताकि आंखें सुरक्षित रहें अंदर। समझ में आ रहा है बच्चों? तो ये हो गया टीयर, है ना। तो टीयर जो है ये सिक्रीट होता रहता है, लेकिन जितना डेली टीयर सिक्रीट हो रहा है, अगर उतना ही सिक्रीट होता है, उतनी ही दाल बनेगी, उतनी ही दाल अगर यहाँ पे सर्व होगी तो फिर आ, हमको दिखाई नहीं देगा कि आंसू निकल रहा है। और हम ये नहीं कहेंगे कि बंदा रो रहा है, उसकी आंखों में आंसू बन भी रहे हैं, लेकिन आंसू बन रहे हैं क्योंकि आंसू का काम केवल यही नहीं है, टीयर का काम ये नहीं है कि रो रहे हैं तो उस इमोशन को प्रदर्शित करना है ना, इमोशन को शो करना, केवल यही काम नहीं है टीयर का, बल्कि टीयर अपना काम करने के लिए यहाँ पर सीक्रेट हो रहा है। वो तो एक्स्ट्रा दाल बच जाएगी ना, जब वो उड़ेल दिया जाएगा बाहर तब आपको पता पड़ता है कि अच्छा हाँ ना बंदा रो रहा है। लेकिन एक्चुअल में टीयर का जो काम होता है, देखिए टीयर का जो काम होता है, पहला कीप योर आईज वेट, मैंने अभी आपको बताया आपकी आंखों को गीला बना करके रखना, स्मूथ बना के रखना, चिकना बना के रखना, एंड हेल्प फोकस लाइट, और जो भी लाइट है वो लाइट सारा आपकी आंखों के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा रोशनी जाए ताकि अच्छी क्लियर फोटो बन सके, इसमें भी ये हेल्प करता है, ठीक है। ये देखो टीयर का पहला काम। टीयर का दूसरा काम है इट प्रोटेक्ट्स योर आईज। अब देखिए आंखें तो खुली हुई हैं, है ना, अब अगर कोई ऑर्गन ऐसे खुला हुआ है तो जाहिर सी बात है कि एटमॉस्फेयर में तो बहुत सारे जर्म्स हैं, तो ये जर्म्स क्या करेंगे, आंखों पर अटैक करेंगे, अटैक करेंगे, आंखों में भी जाएंगे ही, तो आंखों पर इन जर्म्स का अटैक होता रहता है, डस्ट पार्टिकल्स का अटैक होता रहता है, ठीक है। तो ये अटैकिंग तो चलता ही रहता है।
इन अटैक से प्रोटेक्शन देने का काम, हमेशा हमारी आंखें इन्फेक्टेड तो नहीं होती ना। कभी-कभी आप देखेंगे कि किसी की आंख रेड हो गई है अगर, तो इन्फेक्शन मतलब उसको हो र-, हो रखा है, ठीक है, तो वो बंदा इन्फेक्टेड है, आप अगर उसको देखते हैं या उसने ह-, ऐसे टच करके अगर आपको टच कर दिया तो किसी वजह से भी, तो वो इन्फेक्शन हो जाता है, ठीक है। तो एक से दूसरे की आंख में इन्फेक्शन, दूसरे से तीसरे की आंख में इन्फेक्शन पहुंचता है। लेकिन उस टाइम पर अगर इन्फेक्शन हो रहा है तो वो ठीक है, है ना, कि उस समय इन्फेक्शन तो फैल रहा है तो मेडिसिन डाल करके ठीक करना है। लेकिन हमेशा तो ऐसा नहीं होता है ना कि हमेशा ही आपकी आंखें रेड हो जाएं, इन्फेक्टेड हो जाएं, ऐसा नहीं होता। जबकि आंखें, आपकी आंखें तो खुली हुई होती हैं, ओपन होती हैं और जम्स तो ऑलवेज है, है ना। तो इतने सारे जो जम्स हैं, सारे जम्स आपको इफेक्टेड नहीं कर पाएंगे, इसके लिए टीयर होता है। इस टीयर के अंदर एंजाइम्स पाए जाते हैं, लाइटिक एंजाइम्स पाए जाते हैं, जो कि इन जम्स को किल करने का काम करते हैं। तो जर्म्स को किल करके और आंखों की डेली हमेशा ही धुलाई सफाई चलती रहती है, ठीक है। तो यहाँ पर जो ये निकलेगा ना टीयर, इस टीयर को फैलाया जाएगा दोनों आंखों पर और ये फैल करके क्या करेंगी, आंखों की द-, सफाई करती रहेंगी, क्लीन करती रहेंगी। जर्म्स आ गए हैं, कोई नहीं, इनको मारो, है ना, डेड बॉडी को भी क्लीन करो, ठीक है। तो ये काम चलता रहता है। तो it protects your eyes from infection, है ना, इन्फेक्शन से बचाता है। इरिटेटिंग थिंग्स, है ना, इरिटेटिंग थिंग्स का मतलब जिस चीज़ से आपकी आंखों में इरिटेशन हो रहा है, जैसे अनियन, प्याज काटते हैं तो प्याज से, मैंने प्याज पर भी वीडियो बनाया है कि प्याज काटते हैं तो आंसू क्यों आते हैं, वो वहाँ पर टॉपिक है, है ना। तो प्याज से एक केमिकल रिलीज हो रहा है, ठीक है, और वो कैसे कैसे किस केमिकल में कन्वर्ट हो रहा है, बन रहा है, और वो केमिकल एटमॉस्फेयर में बाहर निकलता है। जब हम प्याज को काट रहे हैं तो प्याज के सेल कट रहे हैं, उस सेल से केमिकल निकलता है, वो केमिकल आपकी आंखों में जाता है और आंखों में इरिटेशन पैदा करता है, ठीक है ना। मतलब इरिटेशन मतलब खुजली हो रहा है, आंखों को मैसेज जाता है कि भाई ये तो प्रॉब्लम वाली बात है, है ना, आंखों में इरिटेशन हो रहा है, इसको धो, साफ करो, साफ करना ज़रूरी है। तो ये मैसेज जाता है इसको ग्लैंड को, ग्लैंड कहता है अच्छा ऐसे कैसे, है ना, मेरे रहते हुए और आंखों में इरिटेशन कैसे हो सकता है। तो ग्लैंड क्या करेगा, फटाफट ज़्यादा टीयर बनाना शुरू कर देता है, ठीक है। फट से कुकर रखा गैस पे और चढ़ाया और ये छौंका मारा और फट से ज़्यादा टीयर बन गए और ज़्यादा टीयर यहाँ पर भेजता है, कहता है अच्छी तरीके से धुलाई करो, ठीक है। तो पानी फेंक फेंक कर फेंक फेंक कर फेंक फेंक कर धुलाई की जाती है। तो जो केमिकल्स थे वो सारे केमिकल्स उस आंसू के थ्रू निकलते जाते हैं। तो आप प्याज काट रहे हैं, आंसू निकल रहा है, तो आपकी आंखों की धुलाई चल रही है उस टाइम पर, ठीक है। वो जो एक केमिकल है ना जिससे आपको इरिटेशन हो रहा है, परेशानी हो रहा है, उस केमिकल्स को धो करके एकदम हटा दिया जाएगा, ठीक है। और ये तब तक कार्यक्रम चलता रहेगा जब तक आपको इरिटेशन रहेगा, है ना। तो देखो इरिटेटिंग थिंग्स से बचाता है, डस्ट से बचाता है, डर्ट से बचाता है, अनियन के केमिकल्स के से बचाता है और ब्लिंक, ठीक है। देखिए ब्लिंक जो होता है <clears throat> जब हम पलक झपकते हैं तो उससे आंखों पर मैंने जैसे भी बताया कि टीयर को फैलाने का काम किया जाता है। तो एक बार पलक झपकने से बार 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 इसलिए हमको पलक झपकना होता है। पलक जो ब्लिंकिंग हम करते हैं, इस ब्लिंकिंग से क्या होता है कि टीयर जो सिक्रेट तो हो गया है ना, लेकिन सिक्रेट होकर के फैलेगा कैसे, तो ये काम दिया गया है ऊपर के इस दरवाजे को कि तुम जो है ना इसको फैला दो। तो फैला करके एक film, tear film, tear film का मतलब कि एक पतला सा पूरा समझ लो पानी का पोछा लगा दिया, ठीक है। तो टीयर को ऐसे फैलाएगा, फिर टीयर आया, फिर टीयर को फैलाया गया। बिल्कुल वैसे ही जैसे गाड़ी में वाइपर होता है ना, और स्प्रे का गाड़ी से ही मतलब निकलता है स्प्रे, ठीक है, म-, म-, मतलब सोपी सब्सटेंस निकल रहा है, सोपी सोल्यूशन, और वो गाड़ी किसी कांच पे आ जाता है और वाइपर क्या करता है, उसको फैलाने का काम करता है, ठीक है, फैला करके उसको साफ करने का काम करता है। बिल्कुल वैसे ही टीयर निकल तो रहा है, लेकिन उस टीयर को आंखों पर फैलाने का काम, दोनों आंखों पर फैलाने का काम कौन करता है, ये ब्लिंकिंग है ना, जब हम अब पलक झपकते हैं तो ये पलकों के द्वारा ये काम किया जाता है। क्लियर। अब आ जाइए कि आंसू में होते क्या हैं और एक दिन में कितना आंसू सिक्रेट होता है। तो एक दिन में टू माइक्रोलीटर है ना, माइक्रोलीटर की बात हो रही है यहाँ पर, ध्यान रखना, ठीक है। माइक्रो हम कैसे लिखते हैं, ऐसे लिखते हैं, और लीटर ये रहा, ठीक है। तो one, two microlitre normal eyes अगर है, मतलब ना आंखों में अगर कोई इन्फेक्शन नहीं है तब की बात हो रही है, आंखों में इन्फेक्शन है या कोई इमोशन है, ठीक है, तो उस समय पर टीयर ग्लैंड, अ, एक्टिवेट हो जाता है, ज़्यादा टीयर सीक्रेट करेगा। लेकिन अभी हम नॉर्मल की बात करें तो normal two microlitre tear secrete होता ही है प्रतिदिन, ठीक है, सबकी आंखों में प्रतिदिन टू, अ, माइक्रोलीटर, अ, ये सीक्रेट होगा टीयर। और composition of tear मतलब टीयर बना किस किस चीज़ से होता है, क्या क्या होते हैं इसमें, है ना। कुकर में जो दाल पकी है उस दाल में पूछो कि दाल में आपने क्या क्या डाला है, तो दाल में मैंने सबसे पहले लिपिड डाला, ठीक है, तो उसके अंदर लिपिड्स होते हैं, कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं, प्रोटीन्स होते हैं, इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं और हार्मोन्स होते हैं, लाइटिक एंजाइम्स होते हैं, ठीक है। तो देखो यहाँ पर प्रोटीन में ही आ जाएगा वो लाइटिक एंजाइम जो कि जर्म्स को किल करता है, ओके। तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं नीचे, चाहे तो आप लिख सकते हैं कि यहाँ पर लाइटिक एंजाइम्स होते हैं, लाइटिक एंजाइम्स, इसमें लाइटिक एंजाइम्स होते हैं, ठीक है। ये देखो इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं, है ना। इलेक्ट्रोलाइट्स में आता है जैसे N A plus C L minus, ये सब इलेक्ट्रोलाइट्स है, ठीक है, तो इलेक्ट्रोलाइट्स है। और नमक का फॉर्मूला भी यही होता है एन ए सी एल। तो इलेक्ट्रोलाइट्स इसमें पाए जाते हैं, ठीक है। तो उन इलेक्ट्रोलाइट्स की वजह से जो आंसू होता है उसको कभी यहाँ से आंसू बहते बहते आपके मुंह में पहुंच जाए तो आपको आंसू का टेस्ट कैसा लगता है, आंसू का टेस्ट आपको नमकीन लगता है। नमकीन क्यों लग रहा है, क्योंकि आंसू में इलेक्ट्रोलाइट्स पाए जाते हैं, ठीक है। तो आंसू में क्या क्या चीज़ें हो गई, देखो lipid, carbohydrate, protein, electrolytes, hormones, lytic enzymes, ठीक है, ये सारी चीज़ें पाई जाती हैं आंसू में, है ना। टीयर का ये कंपोजिशन होता है। इन सबको कुकर में डाल करके और एक साथ मिला करके और दो सीटी लगाओ तो तैयार हो जाता है टीयर। ओके, अब बात आती है कि जब कभी ज़्यादा टीयर सिक्रीट हो जाता है, है ना, या हंस रहे हैं बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा टीयर सिक्रीट होने लगेगा, या हम रो रहे हैं तो ज़्यादा टीयर सिक्रीट होता है, तो टीयर सिक्रीट होने के साथ साथ हमारी नाक भी बहने लगती है, ठीक है। हम रो तो रहे थे पहले, है ना, पहले तो आंखों से आंसू आ रहे थे और फिर है ना, तो ये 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 क्या है, है ना, नाक नाक से पानी क्यों आ रहा है? टीयर तो यहाँ से सिक्रेट हो रहा था, यहाँ से भी पानी कैसे आने लगा? तो देखो उसका कारण ये है कि यहाँ जो हमारी आईज़ है, है ना, इस आई से यहाँ से आप देख रहे हैं कि एक पाइप जुड़ी होती है, ठीक है। ज़्यादा मैंने नाम देने की की यहाँ पर कोशिश नहीं की, आपको ज़्यादा ये सब आ, हर एक पाइप का क्या नाम है ये सब देखने की ज़रूरत नहीं है। देखो यहाँ से एक पाइप लगती है, ठीक है, पतली सी पाइप है, वो जाती है हमारी नाक के अंदर, है ना। तो आँख के यहाँ से एक पाइप जाती है और वो जाती है यहाँ नाक के अंदर। ये नाक के अंदर ये फिर एक बड़ी सी ये इस तरीके का एक सैक होता है, मतलब जहाँ पर ये इकट्ठा होता है। अगर यहाँ पर टीयर ज़्यादा बन गया, ठीक है, आवश्यकता से ज़्यादा, मतलब टू माइक्रोलीटर तो बनता है लेकिन टू माइक्रोलीटर से ज़्यादा बन गया, तो क्या होगा कि यहाँ से ये आएगा और इसमें जाकर के भरेगा, यहाँ से इसमें आ जाएगा, इसमें से यहाँ से और यहाँ से, दोनों जगह से इसमें भरेगा और ये जाके खुलता है कहाँ, हमारे नाक के अंदर। तो नाक के अंदर यहाँ से खुलेगा और जो एक्स्ट्रा पानी आ रहा है ना, वो एक्स्ट्रा पानी यहाँ से भी नाक के द्वारा भी यहाँ से होते हुए और नाक से बाहर निकलने लगता है, ठीक है। तो आँख से भी आंसू आ रहा है, छोड़ूंगा नहीं उसको, हाँ, आँख से भी पानी आ रहा है और नाक से भी पानी आने लगता है, ठीक है। ये जब कभी एक्स्ट्रा सिक्रीशन होता है ना तब ऐसा होता है, ठीक है बच्चों। तो आज हमने पढ़ा किसके बारे में, टीयर बारे के बारे में, ठीक है। देखिए एक बार मैं हट जा रही हूँ और ये पूरा आपके सामने पूरा नोट्स है, इसको अच्छी तरीके से लिख लेना, ठीक है, मिस नहीं करना है ना, रजिस्टर में आपको इसका नोट्स बनाना ही है। ओके, नेक्स्ट हम पढ़ने वाले हैं किसके बारे में। देखो टीयर हमारा टॉपिक यहाँ पर कंप्लीट हो गया, ठीक है। अब हम जो पढ़ने जा रहे हैं वो हमारा टॉपिक है कलर आइडेंटिफिकेशन, ठीक है। कलर को कौन पता करता है हमारी आंखों में, कलर को कौन पता करता है, और वो यही बात कि मुर्गियां जो होती हैं वो रात में अंधी क्यों हो जाती है, दिन में तो दिखाई देता है, रात में दिखाई नहीं देता। उल्लू जो होते हैं उनको रात में दिखता है, दिन में दिखता नहीं है, ऐसा क्यों? और, और क्या पढ़ने वाले हैं, हाँ, हमको हमको दिन में भी दिखता है, रात में भी दिखता है, ऐसा क्यों, ठीक है। ये पढ़ेंगे बच्चों हम नेक्स्ट वीडियो में, यानी कि पार्ट सिक्स में। तो अभी के लिए इतना ही, स्टडी करते रहिए। Okay, nice day.